Good morning childrens, class 8 chemistry revision work for half yearly exam lesson 9 combustion and fossil fuel and today topic is calorific value. बच्चों कैलोरीफिक वैल्यू क्या है, ठीक है। अगर हम एक केजी फ्यूल को प्योर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कंप्लीटली बर्न करवाते हैं तो कंप्लीटली बर्न करवाने के बाद हमें जितनी मात्रा में हीट एनर्जी मिलता है उसको हम लोग कहते हैं कैलोरीफिक वैल्यू, है ना बच्चों। The amount of heat energy produced on completely burning 1 kilogram of a fuel in pure oxygen is called the calorific value of a fuel, ठीक है बच्चों। यानी अगर एक केजी फ्यूल को प्योर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कंप्लीटली बर्न कराते हैं तो कंप्लीटली बर्न कराने के बाद हमें जितना अमाउंट में हीट एनर्जी मिलता है उसको कहते हैं कैलोरीफिक वैल्यू। बच्चों इसका यूनिट भी होता है, the unit of calorific value is kilo joule per kilogram, short में कह सकते हैं के जे पर के जी। इसका यूनिट होता है बच्चों के जे पर के जी, यानी किलो जूल पर किलोग्राम, ठीक है। अब अगला आ जाइए बच्चों features of a good fuel, यानी गुड फ्यूल आइडियल फ्यूल का फीचर्स, विशेषताएँ, खासियत क्या है इसका। फर्स्ट बच्चों इट शुड बी चीप, यह सस्ता होना चाहिए। It should be easy to store, इसको आसानी से रखा जाना चाहिए, इसका भंडारण आसानी होनी चाहिए, है ना, आसानी से स्टोर कर सकते हैं। It should have a high calorific value, calorific value good fuel का हाई होना चाहिए, यानी ये भी एक विशेषता है कि आइडियल फ्यूल का कैलोरीफिक वैल्यू हाई होता है। Fourth, it should not produce harmful gases, और गुड फ्यूल आइडियल फ्यूल को जब हम लोग जलाते हैं तो उससे कोई भी जहरीले गैस, है ना, हार्मफुल गैस रिलीज नहीं होनी चाहिए। इसके बाद बच्चों number fifth, it should have low ignition temperature but not below room temperature, इसका इग्निशन टेम्परेचर कम होनी चाहिए। It should undergo complete combustion, और ये, ये पूरी तरह जलना चाहिए, यानी आइडियल फ्यूल उसको कहते हैं जो कंप्लीट कंबशन होता हो, है ना बच्चों। तो ये रहा कुछ फीचर्स आइडियल फ्यूल का, ठीक है बच्चों, थैंक यू।